हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। आज की वीडियो में लाई हूँ मैं कुछ खास टिप्स जिससे कि आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको टिप्स कैसे लगे। और अगर आप नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे भी मोटिवेट कीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला हैक है मेरा दाल वगैरह को लेकर के, जिसमें हमें सबसे ज़्यादा डर ये रहता है कि कहीं इनमें कीड़ा ना लग जाए। तो उसके लिए क्या करना है, आपको दाल का पैकेट खाली करना है अपने कंटेनर में एंड then उसके बाद आपको जो है उसमें रिफाइंड की दो तीन बूंदें डाल देनी है, जिससे कि हमारी दालों को कीड़ों से बचाया जा सके। तो बस इस तरीके से आप रिफाइंड की दो तीन बूंदें डालिए और कैप को अच्छे से लगा करके उसे शेक कर लीजिए। आप चाहें तो दाल को प्लेट में निकाल करके अपने हाथ रिफाइंड से हल्का सा ग्रीस करके उससे भी कर सकते हैं, चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसे आपको सूटेबल हो। तो I hope आपको ये हैक पसंद आया होगा, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट हैक है मेरा अदरक वाली चाय को लेकर के, क्योंकि आजकल है सर्दी का मौसम और उसमें अदरक वाली चाय अगर मिल जाए तो बस क्या कहने। तो मोस्टली टाइम ऐसा होता है कि हाउस वाइफ्स दिन में अकेली होती हैं, तो उनको यूँ होता है कि अगर कोई फ्रेंड आ गई या कोई गेस्ट आ गया तो जल्दी से यार अदरक कूटो, अदरक वाली चाय बनाओ। तो आपको क्या करना है, अदरक पहले से ही ग्रेट करके किसी बॉक्स में आपको स्टोर करके एक दिन में, एक दिन का ही रखिएगा और बस स्टोर करके रख लीजिएगा। ये देखिए मैंने एक दिन की चाय, जितनी हमारी सर्दियों में तो देखिए ज़्यादा ही चाय बनती है, तो बस मैंने स्टोर कर दिया है छोटे से बॉक्स में। अब इसको मैं बंद करके रख दूँगी। चाहे तो आप इसे फ्रिज में रख लीजिए, चाहे तो बाहर रख लीजिए, मौसम ठंडा है कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो जब भी आपका चाय पीने का मन हो या कोई गेस्ट आ जाए तो फटाक से इसमें से निकालिए और अपनी चाय में अदरक डालिए और लीजिए अदरक वाली चाय के मज़े। आइए फ्रेंड्स, मेरी भी चाय तैयार है, आइए हम लोग मिलके चाय पीते हैं। तो ये है कि आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है कि मेरा ये ऐसे घी वाले डब्बे जब हम लेके आते हैं तो इसमें से हमें जो है घी निकालना बहुत भारी हो जाता है। तो बस आपको रोटी बनाने के बाद गरम तवे के ऊपर इसको रख देना है और इस तरीके से ये देखिए इसमें से घी गरम होकर के हम इसको इजीली निकाल सकते हैं। तो होगी ना हमारे समय की बचत। ये देखिए घी निकल आया आराम से। उसके बाद मेरा नेक्स्ट है हमारे मसाले और दालों के पैकेट को लेकर। जैसे हम अपने मसाले या दाल वगैरह कंटेनर में फ़िल करते हैं तो भी वो बच जाते हैं, तो उनके लिए हमें क्या है ना, या तो उनको रबड़ लगा के रखो या फिर वो जो मार्केट में क्लिप मिल जाती हैं वो रख लो। पर मैं इसके लिए आप आपके लिए लेके आई हूँ एक फ्री का जुगाड़।
वो मैं आपको बताती हूँ। हम अपने पैकेट को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, देन उसके बाद ये देखिए साइड में जो वाइट कलर का आपको दिख रही है, तो ये ब्रेड में से जो आजकल वाइट कलर की क्लिप मिलती हैं, मैंने उनको स्टोर करके रख लेती हूँ, उन्हें नहीं फेंकती हूँ, क्योंकि फिर ये जो है ना हमारे पैकेटों को बंद करने में काम आती हैं। तो हो गई ना हमारे पैसों की बचत, हमें क्लिप वगैरह लाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और ये अच्छे से जो है होल्ड हो गया, तो अब ये नहीं गिरेगा। चलिए मैं आपको दूसरे में बताती हूँ। तो ये है चने जो कि मेरे बच गए पैकेट में, बस मैंने इसको भी इन्हीं क्लिप से जो है सिक्योर कर लिया है। ये देखिए अच्छे से सिक्योर हो जाता है। तो अगर आपके पास ब्रेड आती हो तो आप ये क्लिप वगैरह ज़रूर संभाल के रखिए। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप में। तो नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी आप रोटी बना लेती हैं तो आजकल ऐसा है ना, ठंड में पानी तो पिया नहीं जाता, पर गर्म पानी हर कोई पी लेता है। तो बस उसके लिए गैस अपनी बंद कीजिए, तवा हमारा गर्म होता ही है तो उसमें एक गिलास पानी कवर करके आप रख दीजिए और जब तक आप खाना खाएंगे तब तक यह पानी जो है गर्म हो जाएगा। मैं ऐसे ही इस्तेमाल करती हूँ और फिर एक गिलास पानी हम आराम से पी सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी meri video, I hope आपको पसंद आ गई होगी। इससे हमारा समय और पैसा दोनों ही बचा है। Thanks friends.